नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रत्नेश आपका बहुत बहुत स्वागत है veterinary homeopathy में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पशुओं के थन की दुखन, थन में दर्द, sore nipples में विशेष रूप से उपयोगी कुछ खास होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक निवेदन, चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। दोस्तों, जब पशु बच्चे को दूध न पिलाए, मुंह थन से लगाते ही बच्चे से दूर छिटक जाए या बच्चे को लात मार दे, तो इसका एक कारण पशुओं के थन की दुखन, थन में दर्द, sore nipples हो सकता है। दोस्तों, थन में दर्द के संभावित कारण पशु का रोगग्रस्त होना, कमजोर होना तथा बाह्य या आंतरिक रूप से किसी समस्या से पीड़ित होना हो सकता है। दोस्तों, पशुओं के भिन्न भिन्न स्थितियों, अलग अलग समस्याओं और अनेक रोगों में लक्षणानुसार और सुनिर्वाचित होम्योपैथिक दवाओं के प्रयोग से बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलता है। आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में पशुओं के थन की दुखन, थन में दर्द, sore nipples में विशेष रूप से उपयोगी कुछ खास होम्योपैथिक दवाएं। दोस्तों, यदि हर बार बच्चे के दूध पीने पर थन में दर्द हो, निप्पल दर्द करें, तो होम्योपैथिक मेडिसिन फैलेंड्रियम बहुत ही अच्छा लाभ करती है। इस दवा का प्रयोग 30 पोटेंसी में फैलेंड्रियम 30 बड़े पशुओं खासकर गाय भैंस में 5 से 7 बूंद की मात्रा में दिन भर में 2 से 3 बार स्थिति और आवश्यकता अनुसार कुछ समय तक प्रयोग करने से थनों में होने वाला दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाता है। दोस्तों, थन में दर्द की इन्हीं शिकायतों में यदि फैलेंड्रियम से लाभ न हो तो होम्योपैथिक मेडिसिन सेबाल सेरुलाटा बहुत ही अच्छा काम करती है। इस दवा का प्रयोग मदर टिंचर फार्म में सेबाल सेरुलाटा मदर टिंचर या सेबाल सेरुलाटा क्यू बड़े पशुओं खासकर गाय भैंस में 10 बूंद की मात्रा में रोटी में मिलाकर दिन भर में 2 से 3 बार स्थिति और आवश्यकता अनुसार कुछ दिनों तक प्रयोग करने से थन में होने वाले दर्द के साथ ही साथ दूध की मात्रा में भी बहुत ही अच्छा सुधार देखने को मिलता है। दोस्तों, यह दवा दूध बढ़ाने की भी एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, जिन पशुओं के थनों में दूध बिल्कुल ना हो तो यह दवा दूध बढ़ाने में बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, इसके साथ ही साथ थनों के अगले भाग पर, निप्पल पर कैलेंडुला लोशन का दिन भर में 1 से 2 बार प्रयोग करना थनों की पीड़ा में लाभप्रद होता है। तो दोस्तों, ये था पशुओं के थन में दर्द, दुखन, sore nipples में विशेष रूप से उपयोगी कुछ खास होम्योपैथिक दवाएं। आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं किसी और नॉलेजफुल और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।